पेट का एग्ज़ाम है आपका तो एक दो दिन पीसीएस के प्रोग्राम को रोक करके आज हम आपके लिए पेट जो लोग देना चाह रहे हैं तो एक अच्छा सा वीडियो इम्पोर्टेंट सा, जिसमें से लगभग सारे प्रश्न आ जाएँ या फिर मैक्सिमम प्रश्न आ जाएँ तो हम आपको देंगे। एक दो घंटे का वीडियो रहेगा, देख लीजिएगा, काफ़ी लाभ होगा आपका। चलिए, तेरह अक्टूबर 2022 की महत्वपूर्ण खबरों को देख लेते हैं फ़िलहाल। लेकिन इन खबरों को देखना मत भूलिए, क्योंकि ये आपको कहीं मिलेगा नहीं जल्दी और जल्दी से रिवाइज हो जाएगा। बाद में पीडीएफ देखते रहेंगे तो वो कंठस्थ रहेगा, परीक्षा में आपके काम आएगा। टेली मानस क्या है? तो टेली मानस एक सुविधा शुरू की है भारत सरकार स्वास्थ्य मंत्रालय ने। ये मानसिक, आजकल आपको पता है कि आजकल के भागा दौड़ भरी लाइफ में समय इतनी तेज़ी से भाग रहा है, लोग पैसे के पीछे भाग रहे हैं। पैसा है भी नहीं, ऐसा नहीं पैसा है, पैसा नहीं है, महँगाई बढ़ी है, लोगों की भौतिक आवश्यकताएँ बढ़ी हैं, इसलिए लोग पैसे के पीछे भाग रहे हैं। इसमें और भी तमाम तरह की जो पारिवारिक और अन्य टेंशन रहती है तो रहती है। तो ऐसे में मानसिक स्वास्थ्य एक बड़ी चुनौती है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा tele mental health assistance programme start किया गया। इसका नाम टेली मानस है। ये 24 इंटू सेवन अर्थात 24 घंटे सातों दिन उपलब्ध रहेगा। कॉल करके आप मानसिक स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानी अपनी बता सकते हैं और सहायता ले सकते हैं। वो जो कहेंगे आपको मेडिटेशन करने को या फिर जो भी दवाइयाँ आदि अगर ज़रूरत होगा तो सारी सुविधाएँ आपको इसमें मिलेंगी। मानसिक स्वास्थ्य देखभाल के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय की पहल है। ग्रीन वॉश क्या है? देख, ग्रीन वॉश पूछा भी जा चुका है, यूपीएससी में पूछा जा चुका है, यूपी पीसीएस में भी पूछा जा चुका है, अन्य परीक्षाओं में भी, विविध परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो ग्रीन वॉश क्या है कि अपने आप को, मतलब आप ही शैतान सबसे बड़े और आप ही लोगों को ये बता रहे हो कि भैया शैतानी मत करो। तो ग्रीन वॉश क्या है? ये पर्यावरण के क्षेत्र से जुड़ी एक अवधारणा है, नवीन अवधारणा है, जिसमें एक कंपनी या एक संस्था इस तरह से अपना प्रचार करती है कि मानो वो पर्यावरण अनुकूल कार्य करती है, पर्यावरण अनुकूलन को बढ़ावा देती है, लेकिन वास्तव में इसके उलट रहता है, अर्थात वो पर्यावरण को सबसे ज़्यादा नुकसान या नुकसान पहुंचाने वाली कंपनी या संस्था रहती है। तो अभी हाल ही में ग्रीन वॉश शब्द काफ़ी चर्चा में रहा। यूएनएफसीसी का आप कोप 27 मिस्र में होने वाला है, इसका सम्मेलन जो यूएनएफसीसीसी का है, United Nation Framework Convention on Climate Change का, तो इसकी स्पॉन्सरशिप कोका कोला कंपनी को दी गई है और इस कारण आलोचकों के निशाने पे है कि भैया किसको पकड़ा दिए, मतलब चोर से ही चौकीदारी करवा रहे हो। तो जो दुनिया की सबसे बड़ी प्लास्टिक प्रदूषकों में से एक कंपनी है, उससे जो है कोप 27 का आप स्पॉन्सर करवा रहे हो, ये प्रचार करेगी कोप 27 का, तो कैसी विडंबना है। तो आलोचन आलोचकों की का ये कहना है कि ये एक प्रकार से ग्रीन वॉशिंग अभ्यास है, ग्रीन वॉशिंग प्रैक्टिस है। तो ग्रीन वॉश पूछा जा चुका है, पूछा जा सकता है ऐसे भी कि पर्यावरण अनुकूल होने का गलत दावा करना ये क्या है, ग्रीन वॉशिंग कहलाती है, एक गलत प्रैक्टिस है भ्रम फैलाने के लिए। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ हाल ही में चर्चा में है, क्यों? भारत के पचासवें सीजेआई होंगे। तो अभी हाल ही में कॉलेजियम, जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वर्तमान में यू यू ललित जी के अध्यक्षता में जो कॉलेजियम था, उसने इनके नाम का प्रस्ताव भेज दिया। तो इनके नाम का प्रस्ताव भेजा जाना था क्योंकि ये सबसे वरिष्ठ जज थे। इनके पिता जो जस्टिस why we Chandrachud थे, वो भारत के सोलहवें चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के, और अभी तक का इतिहास है कि सर्वाधिक अवधि तक, अर्थात सात वर्ष से भी ज़्यादा अवधि तक ये सीजीआई के रूप में कार्यरत थे। कौन? इनके पिताजी why we Chandrachud. हालांकि जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ का कार्यकाल दो वर्षों के लिए होगा। ध्यान रखिएगा, इस बार चर्चा में, विशेष चर्चा में इसलिए क्योंकि कॉलेजियम में वास्तव में पांच जजों की टीम रहती है, अर्थात एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहते हैं और चार वरिष्ठ जज या वरिष्ठतम जज रहते हैं। लेकिन इस बार असाधारण कॉलेजियम बना था, अर्थात छह जजों से मिलकर के कॉलेजियम बना था, एक चीफ जस्टिस और चार वरिष्ठतम जज, इसके अलावा एक और वरिष्ठ जज। ऐसा क्यों किया गया, ऐसी क्या आवश्यकता पड़ी कि एक एक्स्ट्रा जज कॉलेजियम में लिया गया? तो इसका कारण यह है कि अन्य जो चार वरिष्ठतम जज थे उनमें से कोई भी जज इनके कार्यकाल पूरा होने के बाद तक जज नहीं रहेगा, रिटायर हो जाएगा। इसलिए जो प्रथा चली आ रही है, एक प्रथा है कॉलेजियम, इस प्रथा का जन्म विभिन्न वादों में हुआ है जो सुप्रीम कोर्ट में चले हैं, जिसके बारे में अभी हम चर्चा करेंगे थोड़ा सा। तो एक एक्स्ट्रा जज इसमें शामिल किए गए, इसलिए शामिल किए गए कि जब ये चार रिटायर हो जाएंगे और दो वर्ष बाद इनका कार्यकाल समाप्त होगा तो चीफ जस्टिस वो एक्स्ट्रा जो एक और जज लिया गया है वो बनेगा। तो इसका मतलब यह है कि कॉलेजियम में यह व्यवस्था रहती है कि चार जो वरिष्ठतम जज रहते हैं उन्हीं में से एक आने वाले समय में सीजेआई बनता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिए कि प्रथा है एक। ठीक है, ये कोई कहीं नियम नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने स्वयं का ये नियम बनाना बनाया है कॉलेजियम से रिलेटेड। ठीक है, जो अपने अधिकार हैं सुप्रीम कोर्ट के नियम बनाने के, उसके अंतर्गत ही आता है। तो फाइव प्लस वन कॉलेजियम, ध्यान रखिएगा, असाधारण कॉलेजियम द्वारा ये प्रस्ताव इस बार दिया गया है चीफ जस्टिस का। नोट करने वाली बात जो मैंने आपको, तो पहला जजेस केस उन्नीस सौ इक्यासी, दूसरे जज जजेस केस उन्नीस सौ तिरानवे और तीसरा जजेस केस उन्नीस सौ अट्ठानवे, ये महत्वपूर्ण है। पहला जो जजेस केस जिसको एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ कहते हैं, उन्नीस सौ इक्यासी में आया, उन्नीस सौ बयासी में इसका फैसला आया था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ठीक वैसी व्याख्या की जैसा अनुच्छेद 124 में दिया हुआ है कि जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हैं, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा इसकी सिफारिश की जाएगी और राष्ट्रपति इस पर सहमति देगा, अर्थात अंतिम जो निर्णय होगा राष्ट्रपति का होगा, अर्थात पूरी तरीके से ये शक्ति कार्यपालिका की है। लेकिन बाद में जो दूसरा जजेस केस आया उन्नीस सौ तिरानवे में, इसमें जो है कॉलेजियम का प्रारंभ हो जाता है, अर्थात कॉलेजियम सिस्टम जो वर्तमान में व्यवस्था है, सुप्रीम कोर्ट की स्वतंत्रता इसमें अक्षुण्ण रखी जाती है। और एसपी गुप्ता बनाम भारत संघवाद में जो निर्णय आया था उसको एक तरह से निरस्त कर दिया जाता है। और यहाँ पे कहा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और एक अन्य न्यायाधीश, इनकी राय जो है सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की राय मानी जाएगी और उसी के आधार पर जो जज हैं उनकी नियुक्ति होगी सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में। ठीक है, ये किसमें कहा गया? सेकेंड जजेस केस उन्नीस सौ तिरानवे में। फिर तीसरा जजेस केस आया उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इसमें राष्ट्रपति ने वास्तव में एक सौ तिरालीस जो अनुच्छेद है उसके अंतर्गत कुछ जवाब मांगे थे सुप्रीम कोर्ट से, और इसके जवाब में जो वर्तमान में कॉलेजियम की व्यवस्था है पाँच जजों की, वो आया अस्तित्व में। और यहाँ पे कहा गया कि सीजेआई और चार अन्य वरिष्ठ जज, इनके मत को माना जाएगा, इनके मत के आधार पर न्यायाधीशों की नियुक्ति होगी। तो इस तरह से कॉलेजियम व्यवस्था का विस्तार हुआ तीसरे जजेस केस में और वर्तमान में वो चल रहा है। इस बार पाँच प्लस एक अर्थात एक अन्य जज इसलिए लिए गए क्योंकि जो नियम है, अभी तक जो प्रथा चली आ रही है वो ये है कि जो चार वरिष्ठतम जज होंगे उनमें से एक ऐसा जज होगा जो इन महोदय जो अभी जिसके लिए सिफारिश कर रहे हैं इनके बाद वो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश बनेगा। लेकिन व्यवस्था कुछ ऐसी है कि दो वर्ष तक चंद्रचूड़ साहब रहेंगे, इसके बाद कोई इनमें से जो चार वरिष्ठ जज हैं, वरिष्ठतम जज हैं, इनमें से कोई भी मुख्य न्यायाधीश नहीं बनेगा, बन पाएगा, इसलिए एक एक्स्ट्रा जज को सम्मिलित किया गया। हैदराबाद दूसरा संयुक्त राष्ट्र भूस्थानिक कांग्रेस कहाँ पर आयोजित हुआ है? हैदराबाद में प्रधानमंत्री के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया, इतना याद रखिएगा, इतना ही पूछा जाएगा। डार्ट मिशन ये नासा के द्वारा क्षुद्र ग्रहों की दिशा बदलने के लिए पहला वैश्विक मिशन है। तो किसका मिशन है? नासा का पहला वैश्विक मिशन है जो आकाशीय पिंडों की दिशा बदलेगा, ठीक है, डार्ट मिशन, और सफल भी हो गया है, नासा के द्वारा इसकी घोषणा की गई है। इब्सा मार, ये क्या है? इब्सा आपको पता है, इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका। तो इस इन इनकी नौसेनाओं के बीच एक अभी हाल ही में अभ्यास हुआ है, सातवां अभ्यास। आईएनएस तरकस जो भारत का है उसने इसमें भाग लिया है। उड़ीसा में फुटबॉल फॉर ऑल अभियान अभी हाल ही में स्टार्ट हुआ है। ध्यान ध्यातव्य है कि अंडर 17 महिला विश्व कप ये उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर से ही प्रारंभ हुई है, कलिंगा स्टेडियम से। कलिंगा के अलावा वो अन्य दो शहरों में, मुंबई और गोवा में भी खेला जाएगा, कल हमने चर्चा की थी। असम पुलिस अधीक्षकों के सम्मेलन को हाल ही में गृह मंत्री ने संबोधित किया। आ सकता है कि कहां पर, किस राज्य में अभी हाल ही में पुलिस अधीक्षकों का सम्मेलन हुआ जिसे गृह मंत्री ने संबोधित किया, तो असम में। पाकिस्तान, तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भारत से 6 लाख मच्छरदानी खरीदकर भेजने की घोषणा किस देश के लिए की गई है? पाकिस्तान के लिए। तो डब्ल्यू एच ओ भारत से 6 लाख मच्छरदानी खरीदेगा, भेजेगा कहाँ? पाकिस्तान में। क्रिस्टियानो रोनाल्डो क्लब फुटबॉल में 700 गोल दागने वाले पहले फुटबॉलर बन गए हैं। कौन? Cristiano Ronaldo. Tom Cruise अंतरिक्ष में मूवी शूट करने वाले पहले अभिनेता होंगे, तो इसकी अभी तैयारी चल रही है। अंतरिक्ष में मूवी शूट करने वाले पहले अभिनेता अभिनेता होंगे। जब शूट करेंगे मूवी तो अन्य खबरें आएंगी तो बताएंगे। बिहार, आपको पता है कि लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी की एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस, इक्कीसवीं जयंती हाल ही में मनाई गई 11 अक्टूबर को। तो इनकी 15 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण इनके गांव, जो पैतृक गांव है सिताब दियारा गांव, यहाँ पे गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किया गया। ये सिताब दियारा गांव कहाँ आता है? छपरा जिला बिहार में आता है। उच्च न्यायालय में हाल ही में मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति हुई है, तीन मुख्य न्यायाधीशों की। कर्नाटक में न्यायाधीश प्रसन्ना वी वरले, राजस्थान में मुख्य न्यायाधीश पंकज मित्तल, जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश ए एम मागरे।
विश्व बैंक ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है, नाम है गरीबी व साझा समृद्धि रिपोर्ट। पूछेगा गरीबी व साझा समृद्धि रिपोर्ट 2022 हाल ही में किस संस्था ने जारी की, तो विश्व बैंक ने। यूनिसेफ ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की है जिसके अनुसार म्यांमार से 10 लाख लोग हाल में जो घटनाक्रम हुए म्यांमार में उसके, उसके बाद विस्थापित हुए। न्यायमूर्ति के जी बालाकृष्णन आयोग, इनकी अध्यक्षता में एक आयोग गठित किया गया है। किस कारण गठित किया गया है कि धर्मांतरित दलितों के एससी स्थिति की जांच की जाएगी। आपको पता है कि अभी वर्तमान में जो स्थिति है उसमें अगर धर्मांतरण कर दिया जाता है तो जो परिस्थिति है वो बदल जाती है, क्योंकि अन्य जो धर्म है उनमें जाति व्यवस्था नहीं है, जाति व्यवस्था हिंदू धर्म में है। तो क्या जाति व्यवस्था जब चेंज हो जाती है तब जाति आधारित जो आरक्षण दिया जाता है उसके वो काबिल, काबिल होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि सामाजिक स्थिति तो उनकी चेंज हो गई जाति बदलने के साथ, मतलब धर्म बदलने के साथ ही। तो इसी पर अध्ययन करने के लिए, विस्तृत अध्ययन के लिए न्यायमूर्ति के जी बालाकृष्णन की अध्यक्षता में आयोग बनाया गया है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।